Mostly लोगों को attitude का मतला भी नहीं पता हो था क्योंकि उनके इसाब से जो सुन्दर है उसमें attitude है जो पैसे वाला है उसमें attitude है जो intelligent है उसमें attitude है जिसकी body अच्छी है उसमें attitude है और जिसमें ये सब नहीं उसमें attitude नहीं दोस्त attitude को ना तो पैसो से जोड़ा जाता है ना तो खुबसूरती से जोड़ा जाता है और ना ही पावर से जोड़ा जाता है attitude तो आपके अच्छे behavior से आपकी सोच से आपके बात करने के तरीके से आपकी समझ से जोड़ा जाता है अगर आपको लगता है attitude लोगों को दिखाने की या लोगों को जैलस करवाने की चीज है तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं attitude तो खुद को सफल बनाने की लोगों में अपनी value बढ़ाने की चीज है इसलिए video बिल्कुल भी miss मत करना So let's start the video सबसे पहली बात है अपने अंदर की आलोचक को अपने कंट्रोल में रखिए तभी आप में एक positive attitude आएगा हम सभी के अंदर एक ऐसा इंसान चुपा हुआ है जो हमारा बुरा चाहता है वो चाहता है कि लाइफ में हम कभी भी आगे न बढ़ सकें हमिसा रोते रहें जो इंसान अपने अंदर के छुपे हुए आलोचक की बात मानता है वो इंसान लाइफ में इतना negative हो जाता है कि उसे हर चीज में बुराई ही नजर आती है इसलिए आपको अपने अंदर चुपे उस आलोचक को अपने कंट्रोल में रखना होगा तब ही आप एक smart attitude के मालिक बन सकते हो example के लिए मानलो आपने कर्ज लेकर कोई business start किया और किसी वज़े से आपका वो business डूब गया देरे देरे टाइम बीता और आपने फिर से कोई दूसरा business करने के बारे में सोचा तो ऐसे में आपके अंदर का आलोचक आपका confidence डाउन करने की कोशिस करता है और आपसे कहता है बिटा तुस्से न हो पाएगा क्यों अपने माबाप के पैसो को बरबात करने पर तुला हुआ है माना आप पहली बार fail हो गए लेकिन इसका ये मतलब नहीं आप दोबारा कोशिस ही न गरे अगर आप एक smart attitude के मालिक बनना चाहते हो तो अपने अंदर की आलोचक को अपने कंट्रोल में रखिए दूसरी वाद है खराब परीस्थितियों को एक सही दिसा दीजी आपने सुना होगा देखने वाले का नजरिया बैतर होना चाहिए ताकि हर situation को अपने हिसाब से handle किया जा सके बस आपने वो खूबी होनी चाहिए कि आप खराब हालात को भी एक सही दिसा दे सको एक्जामबल के लिए मानलो आपके घर गैस्ट आने वाले हैं और आपने बड़ी महनस से उनके लिए खाने में अच्छा अच्छा आइटम बनाया था लेकिन किसी वज़े से वो खाना खाने लायक नहीं बचा तो ऐसे में अब आपके पास उतना समय नहीं है कि आप दोबारा से वही खाना बना सको तो ऐसे में खाने की उन चीजों पर फोकस करना चाहिए जो इंस्टेंट रेडी हो जाती है ताकि महमानों के सामने आपकी इंसल्ट ना हो कहने का मतलब एक खराब situation को सही दिसा देना ही एक best attitude का नियम है अगर आप में मुश्किल हालातों को handle करने की power नहीं तो आप कभी भी एक अच्छे attitude के मालिक नहीं बन सकते तीसरी बात है हमेशा एक बात याद रखिए कि समस्याएं हर किसी की life में आती है आपका attitude इतना मजबूत होना चाहिए कि आपके life में जो भी problem आए आप उनका सामना बड़े आराम से और बिना किसी के help के कर सको आपको आमेशा ये बात याद रखनी चाहिए कि हर किसी के life में छोटी मोटी मुसीबते आती रहती है आप दुनिया में अकेले नहीं हो जिस पर मुसीबते आती हैं आपको उन मुसीबतों से घाबराना नहीं है और उनका confidence के साथ सामना करना है एक्जांबल के लिए मानलो आपकी family पर कोई problem आजाती है तो ऐसे में आपको डरना नहीं है और नहीं अपनी हिम्मत को तूटने देना है बलकि आपको आगे बढ़कर अपनी family के साथ खड़े रहकर उस problem से निपटना है और एक नया कल लाना है जो आपकी life में खुसियां भर सके आप में इतना मजबूत attitude होना चाहिए कि आप हर problem का सामना अकेले कर सको मेरी बास से सैमत हो तो comment box में आई अगरी जरूर लिख देना चौती बात है खुस से ही खुस रहना सीखो अपने attitude को positive बनाने के लिए सबसे जरूरी है कि आप खुस से ही खुस रहें आपको अपने द्वारा की एक कामों पर proud होना चाहिए जब आप खुस रहना सीख जाओगे तब आप लोगों को भी impress करना सीख जाओगे उन्हें अपना बनाना सीख जाओगे जो इंसान अपने आप ही खुस रहता है वो इंसान life में कभी भी असफल नहीं होता क्योंकि उसके अंदर की यही positivity ही उसमें एक great attitude बिल्ड करती है जो उसे और उसे अलग बनाती है आपने देखा होगा ज्यादा तो लोग खुस से ही सिकायते करते हैं उन्हें अपनी life से हमेशा सिकायत रहती हैं ऐसे लोग कभी भी एक बहतर attitude के मालिक नहीं बन सकते क्योंकि कई बार गलत फैसले करने पर लोगों को आपकी शमताओं पर शंका होने लगती है जिस वज़े से आपका self confidence कम होता है और आप अपनी self respect को भी नजर अंदास करने लग जाते हो इसलिए गलती हो जाने पर खुद को सदा देने की बजाए खुद को रोज कोशने की बजाए माफ करना सीखें और हर गलती के लिए खुद को दोस बिल्कुल न दे नहीं तो आप में negativity भर जाएगी और आप हमेशा ही खुद को एक बेकार इंसान मानना सुरू कर दोगे जो आपके attitude के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है देखो यार अगर आप में लोगों को और खुद को माफ करने की पावर है तो लोग आपको पसंद करेंगे आपका नाम लेंगे और आप में greatness बढ़ जाएगी जो कि एक अच्छे attitude के लिए बहुत जरूरी है शटी बात है अपनी qualities को पहचानिए और उन पर काम करिए इस पूरे world में करोडों लोग हैं लेकिन फिर भी हम सभी के हाथों के लग की रहें बिल्कुल अलग अलग है इसी तरह हम सभी के अंदर कुछ ना कुछ unique talent जरूर होता है जो हमें और उसे अलग बनाता है एक powerful attitude हासिल करने के लिए आपको जरूत है तो बस अपने उस unique point को पहचानने की उसका फाइदा उठाने की सबसे पहले तो आप ऐसी चीजे जिने करने में आपको आनन्द आता है या जिने करने में आप expert हैं उनकी एक list बनाईए उसके बाद इनमें से कुछ चीजों को daily करने का पर्यास करिए आपके ऐसा करने से आप अपने उस quality पर उस skill पर अच्छी पकड़ बना लोगे और लोगों के बीच में आपके एक दमदार personality उभर कर सामने आएगी देखो यार attitude लोगों को नीचा दिखाने में नहीं है एडिटर तो लोगों को अपना बनाने में खुद को सफल बनाने में है साथवी बात है खुद को accept करें life में आगे बढ़ने का सबसे पहला rule यही है आप जैसे भी है वैसे ही खुद को accept कर लें यह ना सोचे कि थोड़ा गोरा होता तो अच्छा होता थोड़ा लंबा होता तो अच्छा होता थोड़ा पतला होता तो अच्छा होता आपकी यही चोकी सी सोच आपकी पूरी life बरबात कर रही है क्योंकि आप अपनी personality की तुलना दूसरों से करने लग जाते हैं जिससे आपका manoval कम हो जाता है तूटने लगता है और ऐसे मैं आप सिर्फ अपनी कमियों पर focus करने लगते हैं और आपका confidence खत्म हो जाता है इसलिए आपको हमेसा यही सोच कर चलना चाहिए कि आप जैसे भी हैं best हैं जिस दिन आप यह feel करना सुरू कर दोगे मैं best हूँ उस दिन से ही आप में great attitude आना सुरू हो जाएगा जो आपको हर field में सफलता हासिल करने में आपकी मदद करेगा हो सकता है आपको अपने आप से काफी सारी सिकायते हो लेकिन जरा उनों के बारे में सोच कर देखो जो अपने हाथों से खाना तक नहीं खा सकते यहां तक ही अपने पैरों पर चल भी नहीं सकते इसलिए हामेसा खुष रहना चाते हो तो खुद को ही accept करना सीखो और bonus tip है खुद पर किसी भी तरह के डर को हावी ना होने दें डर एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज हमें खुद ही करना पड़ता है चाहे आपको बोलने से डर लगता हो चाहे आपको कुछ नया करने से डर लगता हो चाहे आपको लड़कियों से डर लगता हो आपके अंदर जिस भी तरह का डर हो आपको अपने उस डर को दूर करना है उस पर काबू करना है तब ही आप खुद में एक powerful attitude ला सकते हो क्योंकि अगर आप खुद में attitude लाना चाहते हो तो आपको अपने अंदर के उन सभी डर को दूर करना होगा जो आपके confidence को तोड़ रहे हैं जब तक आप अपने अंदर के डर पर काबू नहीं पा लेते तब तक आप में एक powerful attitude नहीं आ सकता और अंत में आप सभी सबस इतना ये कहना चाहूंगा attitude किसे को दिखाने की या बताने की चीज नहीं है attitude एक greatness है जो आपके अंदर होना बहुत जरूरी है कुछ लोगों को लगता है अपनी नापूंची करके दूसरों को नीचा दिखाके वो अपना attitude दिखा रहे हैं पर असल में वो ऐसा अगरके अपनी बत्तमीजी साबित कर रहे हैं मुझे नहीं पता आप लड़के हो या लड़की हो लेकिन एक बात है जो दोनों के लिए same है अगर आप दूसरों से ज्यादा समझदार हो और attractive हो तो अपनी समझदारी पर और अपनी खुबसूरती पर कभी भी घामन्द मत करना वरना आप एक attitude वाले नहीं ego वाले हो जाओगे जिससे कोई भी बात करना पसंद नहीं करेगा दोस्तो ऐसे ही knowledgeable content देखने के लिए वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें बांकि यार अगर आप लोग तेज बनना चाहते हो तो left वाली वीडियो देखो और smart बनना चाहते हो तो right वाली वीडियो देखो थैंक्स वाचिंग, love you all